मुझेफर पुर्जिला के औराई में बाड की स्थिती लगातार बिगरती जा रही है कभी जलस्तर कम रहे हैं तो कभी बढ़ रहे हैं लिहाजा लोगों की परिशानी बढ़ी हुई है खासकर औराई परखंड के लखंदई एबं बागमती के बेसिन में बसे बसावटों का ल लगातार इस्थिती बिगरता जा रहा है नदी की बेसिन में बसे लोग बांध पर सरन लिये हुए हैं तंबो गार कर दरजनों परिवार रह रहा है और इनके बीच लगातार मदत की आस बढ़ती जा रही है बेकारी की स्थिती है परिशानी की स्थिती है इधर लोकडाउन की स्थिती अलग है लेहाजा तमाम तरह की परसानी के बीच बाड़ की जो आपदा है यसे बीच मदद का इंतिजार इन परिवारों का है बाड़ पिरित एबं बिस्थापित परिवारों से आज एटू जेट नियूज लाइब की टीम ने बास्चित की इलाके के कई चपे चपे पर हमारी कैमेरे की नजर पर हालात का जाजा लिया नदियों की हालात को हमने देखी बांध पर स्तनन लिये हुए बिस्थापित एबं बाढ़ पिरित एबं परभावित लोगों का बताना है कि उनकी आपदा की इस घरी में फोटो खिचने एबं साथ में फोटो खिचाने वाले लोगों की टीम जरूर आती है लेकिन राहत के नाम पर अब तक कुछ नहीं हुआ इन लोगों का बताना है कि परखन एबं जिले के अधिकारी भी कई बार बाढ़ पिर्तों की हालचाल जानने के नाम पर दोरा कर चुके हैं बाढ़ की पानी से तवाहिक या मंजर किसी एक साल की नहीं है या सालों साल की परंपरा रही है बाबजूद परसासन के अधिकारी बाढ़ पुर्ब तैयारी का जो दावा करते हैं उसकी हकीकत कितनी सच्चाई की रूप में ले पाती है या इस बात को इस हालात को देखकर आप खुद भी समझ सकते हैं हमारी A2Z New Life की टीम ने आज इस इलाके के दर्जनों गाओं एबं परभावित इलाकों का दौरा किया बभन गामा समयत कई इलाकों में हमारी टीम पहुंची बागमती नदी की बेसिन में बसे लोगों के हालात को देखा नाओ पर सफर करते लोगों से भी बास्चित की इनक की बेवसी के नाम पर राजनिती करने वाले और सियासत करने वाले लोगों को इनकी जमीनी हाकीकत को जानने की फुरसत नहीं है यह अलग बात है कि इन दीनों भारत नेपाल और भारत चाइना का मुद्धा काफी जोर पकर रहा है लेकिन गरीबों के नाम पर सियासत करने व सित्वा खा कर और इनके भरों से इनकी जिंदगी कैसे कटती है जंगलों से गेड़े हुए बांध पर इनकी जिंदगी और रात और दीन कैसे गुजरती है दीन में धूप का तांडब और रात में गहरी अंधेरी रात के बीच कीरे मकोरों के आने का डर और बंबू के सहारे बनी इन तंबू में कैसे इन गरीबों की जिंदगी परिवारों के साथ गुजरती है, इनकी बेबसी को बांध पर आकर सिर्फ फोटोग्राफी करने से नहीं, बलकि इनकी दुख दर्द को एब मर्म को समझने की जरूरत है, तब ही भारत की उत्तर भीहार की बाट की जो हाला में रहते हैं, पुजूद लाखों लोगों की जिंदगी कैसे दिन रात गुजरती है इस बात की सच्चाई को उजागर करने के लिए, ना बिपक्ष के राजनितिक नेताओं को फुरसत है और ना सत्तापक्ष के लोगों को इस बात की समझने की जरूरत है, क्योंकि बात ज करीबों को हर बार यूज किया जाता है, घर में केतना पानी है, बहुत काफी ज़्यादा, काफी मतलब दुबाव पानी है या भरगरदन, भरकमर, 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 तो आप अभी इनाओं से कहा गय थे, बांध पे पनियों ने खुजने के लिए, आप बांध पे चले गए हाँ, घर में पानी है, रासन पानी, सब उसी में गिला हो गया, सब भंस गया, क्या नाम हुआ आपका, हमारा नाम हुआ महमत प्याज, पिता, पिता अब्दुलमजीद, और आपका घर इसी कहों में है, हाँ, इसी कहों में है, कोन गां हुआ आपका, बहुन गमा, बहुन ग सब लोगों को एक नाव हैं उससे हम लोग बांध पे शरन दिला रहे हैं लेकिन अब तक जो पानी का कहर है वो रुख नहीं रहा है अब तक सहलाब का पानी बढ़ रहा है आप देख पा रहे होंगे कि एक भी घर नहीं बचा हुआ है तो हम लोग आशा करते हैं कि कितने भी लोग हैं वो बांध पे उची जगह पे पहुंच जाएंगे लेकिन वहां पे परिशानी यह बढ़ रही है कि बारिश का जो पानी है वो भी रुखने का नाम नहीं ले रहा है इसलिए सारे विस्थापितों के लिए यह बहुत बढ़ा बांध के बाहर ताज हजारों लोग घर से बेघर नहीं होते हैं जिसमें बाउक कह पानी की लिए वो क्णका कर रहा है लिहाजा इनके दुख दर्दों को समझने की फुरसत नहीं है बाट पिर्दतों से बाचित करने के दोरान इनके दुख दर्दों को समझ कर काफी परिसाने हुई कई लोग बताना नहीं चाह रहे थे, कई लोग अपनी बात को छिपाना नहीं चाह रहे थे कुछ लोगों का तर्क था कि हम बोलेंगे नहीं तो अपनी बात कैसे जाएगे लेकिन कुछ लोग बहुत ज़्यादा निरास दिखे इन्होंने कहा कि हरवार तो इनकी बात कोई बेवसी को पूछ लिया जाता है, साथ में कुछ पाजनेता आते हैं, फोटोगराफी कर लेते हैं, राहत के नाम पर चंद अनाज मिल जाते हैं, राहत के नाम पर एक पलोथीन सेट मिल जाता है, लेकिन अमिरजादों की जिन्दग कैसे कटती है इसकी बानेगी को देखने की और इसकी हकीकत को देखने की रियल में फूरसत का है